तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि विंडो 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में आप wifi kaise connect कर सकते हैं। अगर आपने अपने Computer या अपने laptop में window 11 ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया है और wifi से कनेक्ट करना चाहते हैं तो कैसे किया जाता है, इस वीडियो में जो है हम इसी के बारे में जानेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ पे आप सभी को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको wifi का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो ये वाइट कलर का है, तो यहाँ पे जो है हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये ब्लू कलर का हो चुका है। यहाँ पे हुआ क्या है कि हमने जो है अपना wifi ऑन कर लिया है, ठीक है। अब हमको नेटवर्क देखने के लिए, हॉटस्पॉट्स देखने के लिए क्या करना है कि यहाँ पे बगल में एरो दिखाई दे रही होगी, इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो जितने भी आपके हॉटस्पॉट होंगे वो यहाँ पे दिखाई देंगे। तो यहाँ पे जो है हमने अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट चालू कर लिया है, Realme G T Neo 2। तो ये वाले नेटवर्क पे जो है हम कर देते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे कनेक्ट ऑटोमेटिकली लिखा है, तो इसको जो है हम राइट का निशान रहने देते हैं और कनेक्ट वाला जो ऑप्शन है उस पर करते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है हमने अपने wifi हॉटस्पॉट्स में जो है पासवर्ड डाल के रखा है, तो उस पासवर्ड को जो है यहाँ पे हमको लिख देना है, ठीक है। यहाँ पे हमने पासवर्ड लिख दिया, यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, ठीक। फिर उसके बाद जो है ये नेक्स्ट वाली बटन है उस पर कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है आपको थोड़ी सा करना पड़ेगा इंतज़ार, और यहाँ पे जो है हमारा wifi जो है वो कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं कनेक्ट लिखा हुआ देखने को मिल रहा है, और यहाँ पे जो है आप लोगो भी देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है हमारा wifi का लोगो भी बन चुका है। तो इस तरीके से जो है आप विंडो 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में wifi जो है कनेक्ट कर सकते हैं। वीडियो केवल इतनी ही थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।